हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। Welcome to our YouTube channel Daiwik Pharmacy. So friends, इस वीडियो में हम लोग b pharmacy 4th semester के syllabus के बारे में डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड प्लीज़ सपोर्ट करें ताकि आपके लिए हम ऐसी और भी अच्छी वीडियोस लेकर आ सकें। सो चलिए फ्रेंड्स, अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले अगर हम सब्जेक्ट्स की बात करें तो आपके b pharmacy 4th semester में जो सब्जेक्ट्स हैं वो है pharmaceutical organic chemistry, physical pharmaceutics, medicinal chemistry, pharmacology and pharmacognosy. So इसमें जो आपके पहले दो सब्जेक्ट है organic chemistry and physical pharmaceutics, ये आपने पहले भी अपने पिछले सेमेस्टर्स में पढ़ रखी है। लेकिन जो उसके बाद वाले सब्जेक्ट्स हैं medicinal chemistry, pharmacology and pharmacognosy, ये सारे सब्जेक्ट्स आपके इस सेमेस्टर में न्यू होने वाली हैं। और ये जो सब्जेक्ट्स हैं ये आपकी जो फार्मेसी है उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सो प्लीज़ अगर आप इन सब सब्जेक्ट्स को अच्छे से पढ़ेंगे तो आपके लिए आगे जो भी सेमेस्टर है, फिफ्थ सेमेस्टर, सिक्स सेमेस्टर, उसमें ईजी होने वाले हैं। तो ये जो सेमेस्टर है आपका, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सेमेस्टर है आपके पूरे b pharmacy के कोर्स का। सो प्लीज़ चल तो चलिए अब हम वन बाय वन सारे के सारे सब्जेक्ट को देखते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं और उसमें क्या-क्या आपने पढ़ना है। सो फ्रेंड्स, जो हमारा सबसे पहला सब्जेक्ट है वो है फार्मास्यूटिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और इसका कोड है B P four zero one T. So इस सब्जेक्ट में हमने बेसिकली जो है स्टीरियो आइसोमेरिज्म के बारे में पढ़ना है, जो हमारी फर्स्ट और सेकंड यूनिट है। सो आपको पता है कि जो हमारे आइसोमेरिज्म होते हैं वो दो तरह के होते हैं, stereo isomerism and structural isomerism. So जो हमारा स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म है उसको हमने सेकंड सेमेस्टर में पढ़ ली है, और जो हमारा स्टीरियो आइसोमेरिज्म है उसमें हमारे ऑप्टिकल और ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म्स आते हैं। सो जो हमारी फर्स्ट और सेकंड यूनिट है वो इसी के बारे में होने वाली है, स्टीरियो आइसोमेरिज्म के बारे में। नेक्स्ट जो हमारी थर्ड यूनिट है उसमें हम पढ़ेंगे हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड्स के बारे में। हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड्स हमारे वो कंपाउंड्स होते हैं जैसे कि हमारे पास एक बेंजीन है, ठीक है, बेंजीन में सिक्स कार्बन होती हैं। अगर हम उसमें से एक कार्बन को रिप्लेस कर दें और कोई हेटेरो एटम लगा दें जैसे कि सल्फर नाइट्रोजन, तो वो हमारे हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड्स हो जाते हैं। तो उनकी कैसे नोमेनक्लेचर हम कैसे करती हैं, उनकी नेमिंग कैसे करती हैं और उनकी कैसे सिंथेसिस करती हैं और उनकी classification and chemical reaction uses, इन सब के बारे में हमने थर्ड यूजेस थर्ड यूनिट में पढ़ना है।
नेक्स्ट हमारी आती है कोई सिंथेटिक रिएक्शंस होती है, जैसे कि हमारी बहुत सारी नेमिंग रिएक्शन होती है, तो उन सब के बारे में हमने फोर्थ और फिफ्थ यूनिट में पढ़ना है। तो ये सब उनके सिंथेसिस, यूजेस और ये सब चीज़ें हम इस यूनिट में पढ़ेंगे आगे फोर्थ और फिफ्थ यूनिट में। जैसे कि हमारी कोई नेमिंग रिएक्शन है, Clemmensen reduction, Birch reduction, Wolff Kishner reduction, तो ये सब रिएक्शंस हमने इसमें पढ़नी है। I hope it is clear. So friends, जो हमारा नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है medicinal chemistry फर्स्ट और इसका कोड है B P four zero two T. So ये सब्जेक्ट आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू या फिर जो कहें कि कोर्स के वाइज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो इसमें हम लोग क्या देखते हैं कि बेसिकली जो भी ड्रग्स होती है उसकी कौन कौन सी उसकी क्लास क्या है, यानी कि वो हिप्नोटिक्स है, सेडेटिव्स है, तो इन सब के बारे में हम स्टडी करेंगे। नेक्स्ट क्या उसका स्ट्रक्चर है कोई भी ड्रग का, उसकी यूजेस क्या है उस पर्टिकुलर ड्रग के। नेक्स्ट मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, यानी कि जो भी ड्रग हम एडमिनिस्टर कर रहे हैं हमारी बॉडी में, सो वो किस मैकेनिज्म पे बेस्ड है, वो सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ एक इम्पोर्टेंट चीज़ एस ए आर यानी कि स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप देखेंगे। तो ये क्या होता है कि जो स्ट्रक्चर है या फिर जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी है उसके बीच में क्या उनके बीच का रिलेशन है। जैसे कि हमारे पास कोई ड्रग है पैरासीटामोल, उसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा है, अगर हम उसको रिप्लेस करें तो उसकी क्या, उसका एक्शन में क्या डिफरेंस आएगा, यानी कि उसकी बायोलॉजिकल एक्टिविटी इंक्रीज़ होगी, डिक्रीज़ होगी। तो ये सब हम डिस्कस करती हैं सार में। तो अगर हम syllabus देखें तो इसमें जो हमारी फर्स्ट यूनिट है उसमें हमने medicinal chemistry के बारे में पढ़ना है स्टार्टिंग में कि क्या इंट्रोडक्शन है, कि क्या इसके स्कोप होते हैं, डेवलपमेंट हिस्ट्री, ये सब पढ़ेंगे। नेक्स्ट उसके बाद physico chemical properties in relation to biological action, यानी कि जो हमारी ड्रग है उसके क्या क्या physico chemical, physical and chemical properties होती है, जैसे कि ionization, solubility, partition coefficient. So ये सारी प्रॉपर्टीज़ होती है किसी भी ड्रग की, तो उसके बारे में हमने सब पढ़ना है। उसके बाद आता है हमारा ड्रग मेटाबॉलिज्म, जिसमें phase one phase two reaction आती है। तो ये सब हमने फर्स्ट यूनिट में पढ़ना है। और उसके बाद हमने क्या करना है, यही सब जो मैंने पहले आपको बताया क्लासिफिकेशन वगैरह, उन सब के बारे में हम एक एक करके सारी अलग अलग क्लासेस को डिस्कस करेंगे। सो नेक्स्ट जो हमारा सब्जेक्ट है वो है फिजिकल फार्मास्यूटिक्स सेकंड। सो ये हमारा सेकंड पार्ट है, इससे पहले भी हमने फिजिकल फार्मास्यूटिक्स पढ़ी है हमारे थर्ड सेमेस्टर में। सो इसमें हमारे अलग अलग टॉपिक्स हैं, जैसे कि कोलोइडल डिस्पर्जन क्या होता है, उस पर पूरी यूनिट है हमारी। रियोलॉजी यानी कि स्टडी ऑफ फ्लो, ठीक है। उसके बाद deformation of solid, stress strain, इन सब के बारे में पढ़ना है हमने। कोर्स डिस्पर्जन, ये भी हमारी थर्ड कंप्लीट यूनिट है कोर्स डिस्पर्शन में, यानी कि सस्पेंशन या फिर इंटरफेशियल प्रॉपर्टी क्या होती है कोई भी सस्पेंडेड पार्टिकल की।
micromatrices, drug stability. So ये हमारा सारा syllabus है फिजिकल फार्मास्यूटिक्स का। तो ये हमने b pharmacy 4th semester में पढ़ना है। सो, जो हमारा नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है pharmacology. और जो हमारा pharmacology वर्ड है उसका मतलब होता है स्टडी ऑफ ड्रग्स, यानी कि हमने कंप्लीट स्टडी करनी है ड्रग्स के बारे में। सो pharmacology के जो दो पार्ट्स होते हैं, pharmacokinetic and pharmacodynamic. So pharmacokinetic में हमने क्या पढ़ना है कि what body does to drug, यानी कि हम जो ड्रग ले रही हैं तो उसके साथ बॉडी क्या रिएक्ट करेगी, क्या रिस्पॉन्स दिखाएगी। सो इसको हम रिप्रेजेंट करती हैं या फिर इसको हम ए डी एम ई बोलती हैं, absorption, distribution, metabolism, excretion. So इसके बारे में हमने कंप्लीट पढ़ना है हमारी फर्स्ट यूनिट में। नेक्स्ट है what does drug does to the body. So जो ड्रग है वो अब क्या करेगी बॉडी के साथ, तो ये हम पढ़ते हैं सेकेंड यूनिट में हमने पढ़ना है कंप्लीट फार्माकोडायनेमिक्स के बारे में। नेक्स्ट रिसेप्टर्स के बारे में भी स्टडी करना है कि रिसेप्टर्स कैसे, मतलब जो ड्रग है वो कैसे रिसेप्टर्स पे बाइंड करती है और क्या एक्शन शो करती है, इस सब के बारे में। नेक्स्ट जो भी हमारी ड्रग्स है वो पी एन एस या फिर सी एन एस पे कैसे एक्ट करती है, उसकी क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे ड्रग्स की, structure and mechanism of action, जो कि मैंने आपको पहले बताया था। तो ये सब हमने pharmacology में डिस्कस करना है। सो, जो हमारा अब नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है फार्माकोग्नोसी। फार्माकोग्नोसी में बेसिकली हम क्या है क्रूड ड्रग्स के बारे में पढ़ती हैं, जो ड्रग्स हमें नेचुरल ओरिजिन से मिलती है, यानी कि प्लांट्स, एनिमल्स, मिनरल्स। तो इन सब से जो हमें जो है नेचुरल फॉर्म में जो हमें ड्रग्स मिलती है क्रूड ड्रग्स, उस सब के बारे में हम पढ़ेंगे फार्माकोग्नोसी में। जो हमारी उसके बाद क्लासिफिकेशन भी हमने पढ़नी है क्रूज, क्रूड ड्रग्स की। और जो हमारे क्रूड ड्रग्स में एडल्ट्रेशन यानी कि जो भी उसमें मिलावट वगैरह करती हैं उसका हमें कैसे पता लगाना है, तो ये सब हम पढ़ेंगे फार्माकोग्नोसी में। ये बहुत ही मतलब सब्जेक्ट है, अच्छा सब्जेक्ट है और आसान सब्जेक्ट है। सो ये था हमारा syllabus complete b pharmacy 4th semester का। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि कौन सा सब्जेक्ट आपको सबसे पहले स्टार्ट करवाना है, तो मैं उसके वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा।